आयम मुहम्मद अजरदीन शेखाजम देखेंगे कि MKCL का जो MSBTE है उसके फिरोफ फार्म भरने का प्रोसेस कि किस तरह से फार्म अप्लोड करें सबसे पहले हमें Google से जाना है MKCL की ID पर Solar MKCL में वहाँ जाने के बाद जो Networks है Networks Admissions वहाँ पर Operations है Network में Operations वहाँ पर है यहाँ पर Business Plan, Event, Applications, Schedule Events, Submit Event और Exam Controller Nomination तो हमें Exam Controller Nomination में जाना है और वहाँ पर नाम लिखना है, Last Name लिखना है, Gender, Date of Birth, Mobile Number, यह सारा Email ID, Address, Qualification, आधर नमबर और फिर हमें आधर काट की Scan को भी जोड़ना है, Equipation, Profile और Bank Account की Details डालना है और उसकी Passbook की हमें जोड़ना होगी, Document, Bank Account का Proof और Declaration File जो MKCL की तरफ से एक मिलता है कि उसे भर कर Declaration Form 200KB में होना चाहिए यह और इस तरह से हम verify कर सकते हैं उसे तो अभी हमने यह सारी Details भर दी है और अब इसे हम यहां से Submit करेंगे Submit करने के बाद यहां पर Option आएंगा Your Application में से चला गया और यह Controller का नाम आ जाएंगा अब यहां पर जो Stratus है तो यह Painting में है यानि कि MKCL से जब यह उसे Add करेंगे अप्रूफ करेंगे तो Approved लिखकर आएंगा और जब यह Add हो जाएंगा तब यहां पर Approved लिखकर आजाएंगा अभी फिलाल में यह Painting में रहेंगा बाद में हम इसे Delete भी कर सकते हैं, Withdraw कर सकते हैं, Application तो इस तरह से हम यहां पर अलग-अलग Options इस्तेमाल कर सकते हैं तीन और View से हम देख सकते हैं कि हमने क्या वह रहा है, क्या नहीं, तो चुके यह Confidential इसलिए हम यह सारा आपको बताएंगे नहीं, तो यह था हमारा MKCL Solar Login से New Examiner Detail Add करने का Method, Exam Controller Details Add करने का Method, Thank You Very Much